मध्य प्रदेश में 10वीं बोर्ड परीक्षा 5 फरवरी से और 12वीं की बोर्ड परीक्षा 6 फरवरी से शुरू होने जा रही है। माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा आयोजित इस परीक्षा में नौ लाख बानवे हजार एक सौ एक छात्र, वहीं सात लाख अड़तालीस हजार दो सौ अड़तीस छात्राएँ शामिल होंगी। पूरे प्रदेश में कुल सात हजार पाँच सौ एक परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। वहीं भोपाल में दोनों कक्षाओं की परीक्षा एक सौ सैंतीस केंद्रों पर होगी। वहीं दसवीं क्लास का आखिरी पेपर 28 फरवरी और बारहवीं का 5 मार्च को होगा। बोर्ड परीक्षा के लिए एस्मा एक्ट लागू किया गया है। इस एक्ट के तहत बोर्ड परीक्षा के दौरान शिक्षकों को धरना प्रदर्शन और छुट्टी की अनुमति नहीं होगी। वहीं स्कूल शिक्षा विभाग ने एक आदेश जारी किया है। इसमें कहा गया है कि दसवीं बारहवीं परीक्षा के दौरान कोई भी शिक्षक छुट्टी नहीं ले सकेगा। इसके साथ ही नकल रोकने के लिए शिक्षा विभाग ने खास तैयारी की है। इस बार छात्रों को परीक्षा समय से करीबन एक घंटे पहले केंद्र में पहुंचना होगा। वहीं पेपर लीक और नकल रोकने के लिए प्रत्येक केंद्र पर कलेक्टर प्रतिनिधि और पुलिसकर्मी नियुक्त किए जाएंगे। इसके अलावा प्रत्येक केंद्र पर वीडियोग्राफी और सीसीटीवी कैमरे से भी निगरानी रखी जाएगी।